वेलकम टो एकलविय स्टेडी पॉइंट एड़ एम सचेन हैं आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को क्लास 12 की इंग्लिश से जो आपकी फ्लेमिंगो बुक है उसके जितने भी चैप्टर्स आपके स्लेबस में आ रहे हैं short answer type questions करवाने वाला हूँ most important जो आपके बनते हैं चाहे आपका pre-board exam हो चाहे board exam हो हर तरीकी के exams में आपके ये questions काम आने वाले हैं तो चले फिर वीडियो को start करते हैं and आपको बता दूँ कि अगर आपकी कोई भी query हो कुछ आप पूछना चाहें तो आप instagram पे मुझे message कर सकते हैं मेरा username आप सभी के सामने लिखा हुआ है और अगर आप हमारे telegram channel को join करना चाहते हैं तो class 12 ESP new group सर्च मार कर telegram channel को भी आप join कर सकते हैं तो सबसे पहले chapter 1 the last lesson जो है आपका उसके important question and answers में आपको बताने वाला हूँ धीरे धीरे आपको सारे chapters जितने भी है one short video आईए तो आपको एक video में सब कुछ मिल जाएगा तो आईए देखते हैं पहला question what changes did the narrator find in the school when the order from Berlin came so कौन सा order आता है उससे क्या changes होते है so जब order आता है Berlin से so इससे एक तो एक चीज रोक दे जाती है वो ये थी कि French अब नहीं पढ़ाई जाएगी Elsace and Lauren में and German सिखाई जाएगी and जब France आता है वो उस दिन लेट होता है काफी जादा जो normal चहल बैल होते थी schools में वो नहीं थी जो आवाज आती थी desk वगर की वो भी नहीं थी lessons के आवाज भी नहीं आ रही थी teacher के ruler की आवाज भी नहीं आ रही थी सब कुछ शान्द था quiet था और France काफी surprise था क्योंकि उसके teacher angry नहीं थे और बहुत polite थे उस दिन अगला question what was unusual about M.H.M.L.'s dress on his last day in the school क्या कुछ अजीब सा लग रहा था M.H.M.L. की dress में so M.H.M.L. ने अपनी ceremonial clothes पहने वे थे जो की वो बहुत खास मोकों पर पहनते थे उन्होंने एक beautiful green coat पहना हुआ था एक frilled shirt पहनी हुई थी और एक little black embroidered silk cap पहनी हुई थी उन्होंने कड़ाई करीवी और वो जब ही पहनते थे जब कुछ खास मोके होते थे जैसे कोई price giving ceremony होती थी inspection होता था तभी who occupied the back benches by classroom के back benches पर कौन बैटा था और क्यों बैटा था so जो गाओं के भुज़र्ग लोग थे elderly लोग थे वो बैटे हुए थे वो French language सिखाने के लिए MML का धन्यवाद करने के लिए वाँ पर बैटे थे कि इतने साल MML ने जो अपनी service दी उसके लिए वो धन्यवाद कहने आये थे अगला question why did France not want to go to the school that day so France उस दिन school नहीं जाना चाता था क्योंकि उसने अपने lesson को prepare नहीं किया था participle का test होना था और क्योंकि वो prepare नहीं था तो उसको डर था कि उसके जो French के teacher है वो उसको डाटेंगे so इसलिए France नहीं जाना चाता था अगला question what did the French teacher tell his students in his last French lesson क्या MML कहते हैं अपने आकरी lesson में so French language की कुछ खासियत बताते हुए MML कहते हैं कि यह दुनिया की सबसे beautiful language है काफी clear और most logical language है और वो regret करते हैं कि यहाँ Elsass और Loren के लोग उसको सीख नहीं पाए जादा और जादा attention नहीं दिया उन्होंने इस language को सीखने में और इसके अलावा वो वहाँ के लोगों को कहते हैं कि मतलब एक रहना बहुत जरूरी है और बहुत ही जरूरी है अपनी मातरवाशा को याद रखना सो वो last में board पर लिख देते हैं कि vive la France यानि कि France अमर रहे और उसके बाद villagers को लगता है कि उनकी French language कितनी precious थी यह कुछ important short questions थे जो मैंने आपको बता दी है आगे चलते हैं second question है the lost second chapter है lost spring इसके भी दो पार्ट है rag pickers वाला और bengal makers वाला so important questions देख लेते हैं who was sahib what was his full name what was the irony about his name sahib एक गरीब कूड़ा बीनने वाला बच्चा था उसका पूरा नाम है वो है sahib आलम जिसका मतलब होता है lord of the universe and वो तो इसका मतलब तक नहीं जानता था और उसके पास shoes तक नहीं थे पहनने के लिए so उसका नाम ही काफी irony है नाम तो sahib आलम पैर में उसके जूते भी नहीं so यह irony है what is sahib looking for the garbage ठीक है garbage के धेर में sahib क्या डूनता था so garbage जब वो देखता था so उसको वहाँ पे कभी कबार कुछ पैसे मिल जाते थे कभी 10 रुपे का नौट मिल जाता था कभी उसको silver coin मिल जाता था कभी वो उसके अंदर gold रूनता था so एक तरीके से gold था जो उसके लिए garbage था उसको बहुत कुछ मिल जाया करता था रूनते वे ठीक है garbage to them is gold why does the author say so about the rag pickers so यहाँ पे rag pickers जो थे सीवापुरी के उनको कभी 10 कनोट मिल जाता था कभी कुछ मिल जाता कभी coin मिल जाते थे कभी silver coin मिल जाते थे so एक तरीके से यह gold ही था उनके लिए आगे है food is more important for survival देखिए identity से ज़्यादा food ज़्यादा जरूरी है ऐसा author कहते है so अनीज जंग बताती है कि food काफी जरूरी था क्योंकि 10 हजार से भी ज़्यादा ragpicker सीमापुरी में रह रहे हैं 30-40 साल से ज़्यादा without identity के वो रह रहे हैं उनको ये beautiful जगा मतलब छोड़नी पड़ जाएगी they had to leave their beautiful land in search of food वो अपने जगाओं को छोड़कर यहाँ पर आये हैं खाने के तलाश में so wherever they find food they move their place और जहां भी उनको खाना मिलता है वो उस जगापर जाते हैं justify the title lost spring lost spring जो title है वो बहुत अच्छा है क्योंकि spring बहुत ही सुन्दर season होता है और हमारा बचपन spring के season के जैसा ही होता है इंडिया के अंदर बहुत सारे बच्चे अपना childhood जो time होता है वो waste कर रहे है रैक पिकिंग के अंदर जाकर और अलग-अलग industries में काम करके और millions of children like sahib और मुकेश वो अपनी life को खास कर अपने बच्चपन को खो देते हैं जो कि अमारा best part होता है जबी कहा गया है कि lost spring फिर क्या है mention the hazards of working in the glass bangle industry आप चूड़ियों की industry में काम करते हैं तो क्या उसमें hazards होते हैं बहुत सारे लोग काम करते हैं बहुत सारे लोगों को अपनी जानगवानी पड़ती है और इटने dinghy cells यह निकि बदबुदार कमरे अंधेरे कमरे जहां पर ना हवा है ना light आती है smell आती है उनकी bodies को बहुत जादा वहां पर तकलिफ पहुंचती है और brightness खो देते हैं लोग अपने आँखों की रोशनी तक खो देते हैं और वो जो dust टूडता है glass bangles को polish करने में उससे वो अंधे तक हो जाते हैं और welding light आँखों पर हती है high temperature से skin problems होती है what forces conspire to keep workers in Bengal industry और फिरोजबाद in poverty तो भई वो कौन सी ताकते हैं जो मजबूर कर रही है फिरोजबाद के लोगों को काम करने के लिए so there are two worlds operating in town of फिरोजबाद the first world consists of families engaged in the business of making bangles and बहुत मतलब समय से यहाँ पे families रह रही हैं जो की इसी काम में लगी हुई है उनको बहुत ज़ादा exploit कर रहे हैं जिसमें से सावकार लोग हैं पुलिसमेन हैं, middlemen, bureaucrats, politicians जो की उनको हर तरीके से शोशन करते हैं, exploit करते हैं और उनको कभी भी grow होना नहीं देना चाते हैं how in your opinion can Mukesh realize his dream so Mukesh एक family से आता है जो Bengal Makers की family है और Bengal Makers जो हैं फिरोजाबाद के वो गरीबी में रहते हैं, गंदे environment में रहते हैं पर Mukesh थोड़ा सा अलग है वो नहीं चाता कि उसकी गरीबी उसके सपनों को मारे वो एक motor mechanic बनना चाता है और Mukesh का dream हमेशा एक सचा dream है जो की real हो सकता है Chapter 3 है Deep Water Important Question Answers देखते हैं इसके हम How did the Douglas make sure that he had conquered the old terror कैसे उसको लगता है कि उसने पुराने डर पर win कर ली है So Douglas कुछ famous water sports पर जाता है और वो तैड़ता है उन जगाहों पर जाकर एक lake है Wentworth जो की New Hampshire में है वहाँ वो 2 miles across तक जाता है After that he went and camped by the side of the warm lake और उसके side में वो camping भी करता है अगली morning वो lake में dive करता है पूरे इदर उदर मतलब किनारों पर वो घुमता है चिलाता है, शोर मचाता है खुशी के साथ कि yes मेरे पानी का डर खतम हो गया है यह इसमें बताया गया है All we have to fear is fear itself ठीक है, यह Douglas क्या इसमें लिखा हुआ है आपको बता देता हूँ Douglas जाता है लेक Wentworth में जो की New Hampshire में है वहाँ पे वो experience करता है उसने हर तरीकी का experience ले रखा है कि मरने को कैसे वो feel कर सकता है Terror क्या होता है, पानी का हर तरीके के Terror हम खतम कर सकते है जो भी डर है वो पूरे लेक में इदर उदर तैरता है चिलाता है, जोई के साथ चिलाता है और वो कहता है कि Yes, all we have to fear is fear itself How did the instructor How did the instructor build a swimmer out of Douglas So, instructor काफी experience था, काफी patient था और उसने बहुत ही प्यार से Douglas को सिखाया, एक belt उसके चारों और लगाई, एक rope attach करी belt में, और उसके बाद वो पूरा मतलब एक cable वगरा भी लगाता था और मतलब proper उसको swimming करना पूल में सिखाय जाता था, Douglas हफतों तक practice करता था और instructor उसको बताता था कि पानी के अंदर सांस छोड़नी कैसे है, inhale और exhale कैसे करना है, फिर वो इन exercises को repeat करता था hundred of the time, दीरे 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 gradually वो सीखने लगा kicking कैसे करनी है अंदर और इसी तरीके से दीरे दीरे instructor ने Douglas के अंदर का swimmer एक बनाया, और now you can swim, dive off and swim the length of the pool, crawl, stroke बहुत सारी चीजे, अब instructor कहता था उसको describe the efforts made by Douglas to save himself from the droning in the YMCA pool, जब Douglas डूबने वाला था तो उसने क्या efforts किये, सो जब उसके pair touch होते हैं, bottom of the pool में Douglas summoned up all his strength पूरी तागत लगा दी उसने उपर आने के लिए और एक cork की तरह उचल कर उपर आ जाए, ऐसी उसने पूरी कोशिश करी बट हुआ कुछ भी नहीं और कोई आवाज भी भार नहीं आ रही थी now a great force was pulling him under, he has paralyzed underwater, वो पानी के अंदर ही लकवा उसको लग गया था बही ऐसा हो गया था, उसकी body paralyzed एक्दम रुप गई, then in the midst of the terror came a touch of reason that he should remember to jump when he hit the bottom और as soon as he felt the tiles under him, जब उसको लगता है कि वही tiles touch हो रही हैं, he reached out his toes towards them and jumped again, वो दुबारा अपने पैरों को टिका कर वहाँ पे जूर लगाता है उपर चलने के लिए, पूरी strength के साथ, yet again the jump didn't make any difference, और दुबारा कोई भी मतलब फरक नहीं पड़ता उसके jump से, चारों तरफ उसके पानी होता है, और वो आवाज लगा रहा होता है help के लिए, पर finally, उसके सारे efforts जो होते हैं, मतलब he seized all his efforts and decided to relax as blackness swept over his brain वो पूरी तरीके से भई उसके अंदेरा चा जाता है उसके धिमाग के उपर, उसके आँखों के उपर ये सारे efforts उसने किये Why has the Yakima River has been referred to as a treacherous क्यों खतरनाक माना जाता था Yakima River को, because वहां बहुत सारे डूपने के cases हुए थे और उसको safe नहीं माना जाता था तो इसी वज़े से इसको treacherous का गया है How and when did Douglas develop an aversion to water पानी का डर उसको कब हुआ So एक दिन जब Douglas अपने पापा के साथ गया था बीच में California में वहां पे उसको एक strong wave ने knockdown कर दिया था, गिरा दिया था, जिसके बाद वो breathless हो गया था, after some year उसको एक बंदे ने भाई उचाल दिया था, पानी में धक्का देकर उसके बाद वो भी उसका experience बहुत खराब रहा So उसके बाद से उसके मन में एक डर बैट किया पानी को लेकर Describe the writer's childhood experience when he was three or four years old जब वो तीन चार साल का था, मैंने आपको पीछे बता दिया है वो ही इसमें बताया गया है Chapter 4 है दा Red Trap Important Question Answers देख लेते हैं इसके हम Why did Paddler decline to come home with Iron Master क्यों वो मना कर देता है क्योंकि देखे, Iron Master ने उसको गलती से अपना दोस्त समझ लिया था अपना Old Regimental Comrade समझ लिया था इसलिए उसने invite किया था Paddler ने decline कर दिया invitation क्योंकि पहली बात वो डरा हुआ था कि भाई वो मैं मतलब बताया भी नहीं कि मैं वो हुई नहीं बन था Secondly वो उसके पास पैसे थे जो वो चुरा के आ रहा था So वो सोचता है कि ये तो खुद मैं भाई शेर के मुँ में कूद रहूं ऐसा करूंगा तो Why did Paddler sign himself as Captain Von Steele क्योंकि Miss Wilmanson had been so nice to him all day long or as if he was a captain that gave power to him to raise himself about petty worldly temptations therefore he signed himself as Captain Von Steele और उसके बाद आगे बढ़ते हैं Why did Miss Wilmanson find the package Why did she give him a little cry of joy So Miss Wilmanson ने एक red trap मतलब देखा and उसके अंदर 3 मुड़े हुए 10 kroner थे and in the red trap उस चुए दानी के अंदर एक letter भी लिखा था जो कि उसी को address करके लिखा गया था and काफी उसकी तारीफ हुई Miss Wilmanson की आप बहुत अच्छी हो और इसको पढ़ते वे Wilmanson की आखों में आसु आ गए and pedler ने जो वो पैसे चुराए थे वो भी वापस दे दिये थे और उसने लिख दिया था कि इसका जो ओनर है उसको आप दे दे न and she also got a little Christmas present from him why did pedler decide to take his way through the forest? क्यों वो जंगल की तरफ चला जाता है? भाई उसने पैसे चुरा रखे थे pocket में उसने सोचा भाई public highway पे जाऊंगा तो पकड़ लेगा कोई so उसने पने रस्ते मोड कर और forest की तरफ वो चल दिया वहाँ पर जाके वो खो गया और उसको लग रहा था कि मैं एक red trap में फस चुका हूँ और खुद के ही जाल में में फस गया हूँ यह लालच यह बेट इसने मुझे फसा दिया है describe the hospitality that the paddler enjoyed while at the manor house of the iron master so iron master के घर पे एडला ने अच्छे से पूरा उसको comfort किया उसको निलाया दोलाया उसको खिलाया पिलाया क्योंकि iron master ने उसको अपना पुराना old regimental comrade समझ लिया था so he ordered his wallet to give his guest a good बात वो अपने नोकर चाकरों को बुलाता है iron master और कहता है भाई इसको निलाओ दोलाओ अच्छे से grooming करो इसकी बालवाल काटो shaving करवाओ अच्छे से dress पैनाओ suit पैनाओ और उसको अच्छे से Christmas की fist भी खिलफिश खिलाया गई porridge खिलाया गया यह सब होता है what made the paddler think that he had indeed fallen into a rat trap उसको कब लगता है कि मैं एक rat trap में फस चुका हूँ तो यह पीछे जो मैंने आपका forest वाला बताया था यह वो ही answer इसके अंदर आएगा what made the paddler accept Adla Wilmanson's invitation जो Adla लड़की है उसका invitation क्यों accept किया paddler ने क्योंकि Adla काफी जादा sympathizing मतलब कर रही थी वो जो वागा bond था यानि कि जो इदर इदर भटकने वाला paddler था उसको वो बहुत जादा दुखी समझ रही थी और वो काफी अच्छी लड़की थी वो चाहती थी कि वो काफी friendly है कि वो मतलब एक at least Christmas वो उनके साथ मनाए क्योंकि उसका कोई भी नहीं था ठीक है और इतनी friendly request थी paddler की कि मतलब paddler को उसने करी थी कि paddler मना ही नहीं कर पाया उसने accept करी लिया बही देखो old crafter ने कैसे उसका welcome किया सो काफी अनेरी शाम थी डार्क एवनिंग थी paddler को shelter चाहिए था उसने दर्वाजा कट-कटाया एक जोपड़ी का cottage का और he expected sore faces to greet him but surprisingly he got the hospitality of an old crafter उसको काफी अच्ची भाई सेवा मिली old crafter को भी खुशी हुई कि कोई उसके साथ अब बात करेगा उसका केला पंदूर हो जाएगा और उसको खाना पीना खिलाया उसके साथ जॉलिस भी खेला उसने तो यह सब है Now chapter 5 है इंडी को important question answers सो राजकुमार शुकला को एक resolute क्यों का गया है सो राजकुमार शुकला चाहते थे गांदी जी चंपारन में आये पर चंपारन काफी दूर था गांदी जी busy भी थे उस टाइम पे और वो other parts में गूम रहे थे तो जहाँ जहाँ गांदी जी जाते थे शुकला जी वहाँ पहुंच जाते थे सो कई हफतों तक उन्होंने गांदी जी को छोड़ा ही नहीं और उन्होंने गांदी जी को लगातार बैग किया कि आप एक date fix करिये और आ जाइए इतने मन्त के बाद देखने के बाद गांदी जी को लग गया कि भाई ये बंदा बहुत determined है resolute है सो राजकुमार शुकला गांदी जी को हर जगा फॉलो कर रहे थे और उन्होंने बोला कि मेरा एक appointment है कानपूर में और राजकुमार जी वहां भी चले गए और हर जगा फॉलो किया उनके आश्रम में भी गये एमदाबाद में गांदी जी काफी इंप्रेस हो गए इनके determination से और गांदी जी ने बोला कि हाँ मैं कलकत्ता में आपसे मिलूँगा और वहां से फिर हम चंपारन चलेंगे क्योंकि राजकुमार शुकला एक share cropper थे चंपारन के वो illiterate थे लेकिन वो काफी resolute थे वो चाते थे कि वो congres session में जाएं और गांदी जी को complaint करें कैसे landlord system चल रहा है बियार में so he was sure that गांदी जी could help ठीक है so गांदी जी फिर चंपारन आते हैं why did गांदी जी agree to a settlement of 25% why जब ये 25% settlement की बात पर गांदी जी क्यों agree कर जाते है गांदी जी कहते हैं कि at least कुछ तो refund आ रहा है farmers का ये जो landlords और peasants के बीच की समस्या ये तो तूटेगी भई landlords ने surrender तो कर दिया money जरूरी नहीं है हमारी victory हुई है यहाँ पे कि हमने उनको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया यह होगा what happened when Rajkumar took Gandhi ji to the house of Rajendra Prasad in Patna Patna में जब यह जाते हैं तो क्या होता है उस टाइम पे Rajendra Prasad ji बाहर गए हुए थे तो उनके servant ने उनको अंदर आने के लिए allow कर दिया था और the servants mistook Gandhi ji for an untouchable they did not permit him to draw water from the well और उन्होंने Gandhi ji को untouchable समझ लिया था और उनको कुए से पानी निकालने दिया था यह एक गटना हुई थी how did Gandhi ji help the peasants of Champaran Gandhi ji ने कैसे मदद करी Gandhi ji को पता चला कि यह यह समस्या है Champaran में the landlords force the peasants to plant indigo landlords कहते थे कि अपनी जगाहों पर 15% जगा पर indigo उगाई जाएगी और जितनी भी उसकी harvesting होगी कटाई करके सारा surrender कर दो तीक है यही rent होगा तो उनको जबई जबरजस्ती agreement sign करवा दिया गया इतने laws हुए इतने laws हुए तीक है लेकिन कोई फरक नहीं पड़ा अंगरेजों के अपर Gandhi ji ने पूरी तरीके से demonstration कि आप protest करी officials बिलकुल पागल हो चुके थे यह चल क्या रहे हैं और वो मान गए कि वो refund करेंगे 25% का मौहाफ़ा वाई डिड गांधी जी considered the Champaran episode to be a turning point in his life, so गांधी जी मानते हैं कि Champaran के episode से उनकी life में काभी turning point आया it was then that he decided to urge the departure the British from India, वो चाते थे कि अब British shirts को चला जाना चाहिए and ये civil obedience, disobedience का भी पहला experiment था when गांधी जी वोज ओन इस वे टू Champaran, he stayed in मुझफरफूर मुझफरफूर में वो रुके, जहां वो lawyer से मिले, जो कि sharecroppers का case लड़ रहे थे and काफी ज़्यादा डरे हुए थे जो farmers थे जितने भी और गांधी जी कहते हैं कि law courts तो useless हैं, the real relief for them was to be free from fear सबसे main बात है इनको डरना नहीं चाहिए, so the spontaneous demonstration by the peasants when गांधी जी was produced in court showed that they were instilled with a new strength and spirit, गांधी जी को जब अंग्रेजों ने court में बोलाया, so बहार demonstration चल रहा था अंग्रेजों से, और उन्होंने powers को भी बताया, कि aware करवाया, यह आपकी power है और यहीं से आगे के future moments भी जो थे गांधी जी के, उसकी foundation पड़ी और यह हो जाएगा अगला chapter है, number six poets and pancakes, इसके important question answers देख लेते हैं who was the English visitor to the studios and what was the purpose of his visit, so the Englishman who visited the studios was Stephen Spender, यह Stephen Spender था, जो कि एक English poet था और एक editor भी था, British periodical the encounter था, वो studio आता था, ता कि वो एक speech दे सके, at the invitation of Mr. Vasan, who was the boss of Gemini Studios, so he was unable to establish a report with his dazed audience, no one really understood the purpose of his visit, कोई जानता नहीं था कि क्यों आ रहा है वो even his identity was discovered by Ashok Mitran years later that to buy sheer dance, sheer chance भाई उसकी identity भी बहुत बाद में पता चली जो कि Ashok Mitran ने ढूंडी describe the makeup room of Gemini Studios as described by the author so makeup room कैसा था looked like a hair cutting salon with incandescent lights, lights बहुत सारी है, salon जैसा लगता है, कमरा काफी गरम है हर एंगल से वहाँ पे mirrors लगे हुए है काफी hot है, मतलब अंदर का जो पूरा room है, makeup वहाँ पे किया जाता है, इसलिए इसको एक fiery misery भी का गया है, what kind of effect does Ashok Mitran's style of writing have on the reader, so Ashok Mitran satirical style of writing has an underlying tone of humor which highlights the human foibles so the description of the events and the people at the Gemini Studios make the reader identify the common foibles in people present not just in the story but also in real life, कि भाई, यह जो common से कुछ foibles है, वो सिरफ story में नहीं, real life में भी लोगों के हैं, why was Gemini Studios a place of national integration in India, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग community से लोग काम करते थे, make-up department के अंदर एक बंगाली head कर रहा था और उसके बाद एक महरास्ट्रियन भी था and he was assisted by धारवाड, कन्ना डिगगा and आंधरा, मदरास, Indian Christian and Anglo, Burmese and the local tamils, यह सारे ही थे so इसलिए कि इसको national integration भी कहा जाता है कि इसने सभी लोगों को जोड़ा, why does Ashok Mitra call Subbu a charitable and improvident man so Subbu had a genuine love for anyone he came across, so his house was permanent residence for dozens of relations and acquaintances so hence the writers call him charitable and बहुत सारी लोग उसके जो acquaintances थे वो आके रहते थे उसके relatives उसके साथ में आके रहते थे उसके घर में permanent lease लिखा आ गया है why was Gemini Studios a favorite haunt of the poets Gemini Studio had an excellent mess which supplied coffee whole day, why वहां का mess था काफी अच्छा था night में भी होता था, it provided satisfying entertainment required for poetry, where everyone enjoyed and praised Gandhi over a cup of coffee सभी लोग गांधी की तारीफ करते थे coffee पीते पीते what is the fiery misery to those subjected to pancake make-up so ये पीछे मैंने आपको बता दिया है make-up room वाला ही है how did the people of madras and those of Gemini Studios respond to the plays staged by moral re-armament army why was the moral re-armament army welcomed at Gemini Studios so the moral re-armament army was warmly welcomed in Gemini Studios because it was a big change from their usual routine of crowd actors so the multicultural group of people from 20 countries brought a whiff of fresh air at Gemini Studios इसलिए वो उनको welcome करने के लिए खरे थे सात्मा चैप्टर अब हमारा है the interview इसके important question answers देख लेते हैं कौन-कौन से हैं why do you think Christopher Sylvester describes the viewpoints of other writers and authors when discussing the concept of an interview support your opinion with reference to any one writer cited so जब वो बात करते हैं interview के concept के बारे में so Christopher Sylvester mention करते हैं कि what other writers and authors have said about it so that his point of view was not the only one in the introduction so वो बताते हैं कि सरफ मेरा ही point of view ना रहे an interview always is about multiple perspectives interview के multiple perspectives होते हैं hence Sylvester honored other perspectives by mentioning them फिर आगे है यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखे how would you evaluate Mukundh Padmanabhan ठीक है as an interviewer mention at least two qualities he displays in his interview so first quality जो है Mukundh Padmanabhan की can improvise he ask a question based on what Umberto Eco says for example when Eco's देको Umberto Eco जो भी कहते हैं मतलब question यहाँ पर पूछ रहे हैं यहाँ पर कि when Eco says he does many things but actually he is doing the same thing then Padmanabhan picks it up and ask which is so second he connects Eco's answer to the following question for example Eco says Eco कहते हैं कि novel satisfied my taste for narration so Padmanabhan कहते हैं ask his next question talking about novels और वो आगे मतलब और भी बाते करते हैं इस तरीके से वो question बार बार डालते हैं what is Umberto Eco's concept of interstices यह हमें बताना है so according to Umberto Eco हमारी life जो है जो हमारी our lives consist of empty spaces between activities like traveling in an elevator ठीक है these are the interstices which he used to write articles and other works what are some of the positive views on interviews so interview एक काफी young medium है जो कि 130 साल पुराना है and it has become a staple form of generalism generalism की भी एक staple form है यह यह काफी wild vivid impression देता है contemporaries का who are being interviewed and it is an enormously effective medium of communication communication का भी अच्छा medium है what was distinctive about Umberto Eco's academic writing so while other academics pursued our depersonalized dry and boring style in their scholarly work Umberto Eco used a personal style with a playful quality to write his scholarly work so this यह इसकी जो लिखने का तरीका था जो उसका scholarly work है वो काफी अलग quality का है बाकी लोगों का अलग है यही इसको बाकियों से अलग बनाती है chapter 8 है अब हमारा going places important question answers देख लेते हैं why didn't Sophie want Jensi to know about her meeting with Danny कैसी क्यों Sophie नहीं चाती थी कि Jensi को पता चले कि वो Danny कैसी से मिली है Sophia, sorry, Sophie didn't want to Jensi to know about her meeting with Danny because she was telling a story that was just for joke, so besides Jensi was a chatterbox and वो मतलब उसके बेट में बात नहीं पचने वाली अगर बता दिया तो पडोस में अडोस में हर जगा चल जाएगी, इसलिए नहीं बताया What was the only occasion in which Sophie got to see Danny कैसी So, वो कौन सा occasion था जिसमें Sophie Danny कैसी को देख सकती थी जो only occasion है, वो था Saturday, जब वो अपने father और ब्रदर के साथ जाती है, football match देखने, जिसमें Danny कैसी की football team United खेल रही थी Did Jeeoff keep his promise to Sophie क्या उसने अपना promise रखा सो नहीं, सो उसने ऐसा promise जो था वो नहीं रखा उसने कहा था, वो किसी को नहीं बताएगा लेकिन उसने नहीं रखा, even though he didn't mention the bit about a date, he did tell Frank about it Frank in his turn told Jansi, his sister, who asked Sophie about it a week later, सो उसने बता दिया वै Jeeoff ने How did Sophie's father react when Jeeoff told him about Sophie's meeting with Danny Casey, कैसा लगा Sophie के पिता को जब उसको पता चलता है Sophie Danny Casey से मिली है Sophie के फादर काफी ज़्यादा incredulous थे, जब जो बताता है कि Sophie ने ऐसे ऐसे मिला भाई, he didn't believe her for a minute और भाई, उसको विश्वास नहीं हो रहा था he dismissed what Jeeoff said immediately because he know his daughter's habits well and called it one of her wild stories, उसको लग रहा था भाई ये गलत है, उसको रहुसा ही नहीं हो था उसमें सोचे कोई ऐसी कहानी सुना दियोगी फिर उसके बाद आगे देखते हैं why did Jeeoff say discourage Sophie from having dreams, क्यों Jeeoff say कहती थी dream मत देखो, Jeeoff say काफी realistic लड़की थी, काफी practical लड़की थी, जो जानती थी, ठीक है भई जो ये जानती थी कि मतलब क्या हमारी life है, क्योंकि मतलब she and Sophie were are marked for the biscuit factory, और वो कहते हैं कि हम biscuit factory के लिए ही वने हैं, so she discouraged Sophie from living in a world of fantasy और सपनों की दुनिया एक fantasy होती है, वो हमेशा कहती है कि हमें इस fantasy की दुनिया में नहीं रहना, whenever Sophie expressed her wishes allowed, Gen-C became melancholic and told Sophie to behave sensibly, जब-जब Sophie चाहती है कुछ ऐसी बातें बताना, जो उसकी dream से related हैं, कुछ fictional बाते हैं, so Gen-C उदास हो जाती है और कहती है कि भई, real रहो ये मत बोलो, so ये सारे important question answers थे, जो मैंने आपको बताए हैं next video के अंदर मैं आपको बता दू long question answers करवाने वालों आपको, आज short answer type सारे कर लिए हैं हमने हर जगा, हर board के लिए video बहुत ज़्यादा helpful है, अगर आपके पास ये book है, flamingo book अगर आप पढ़ते हो, so आपके लिए ये video बहुत ज़्यादा ज़रूरी है so अगर आप सभी को ये सारी जितने भी questions करवाए हैं आपको अच्छे से समझ आ गए हो, वीडियो अच्छी लगी हो, तो आप किरपया करके channel को subscribe कर दें, वीडियो को like करें and comment box में आप ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी, जै हिंदे जै भारत